तो हेलो एंड welcome again दोस्तों। कल थी महाशिवरात्रि यानी 8 मार्च, जो अपने आप में ही एक यादगार दिन है और था। लेकिन कल इंडियन सिनेमा में कुछ ऐसी चीजें भी घटित हुई हैं जो वाकई में इतिहास में लिखने के लायक हैं। लाइक प्रभास की kalki 2898 से जुड़ी खबर भाई 8 मार्च का बेसब्री से इंतजार था, क्योंकि महाशिवरात्रि का पावन समय था और ऐसे समय पर इतनी बड़ी मूवीज से रिलेटेड कुछ भी अपडेट मिलेगी तो भाई लोग तो पागल होंगे ही होंगे। ऊपर से फैंस जो इसके लिए वेट कर रहे थे उनका क्या ही कहना है। Then कल भाई शैतान मूवी भी रिलीज हुई है जिसके अलग ही हाव भाव है, पॉजिटिव रिव्यू मिले हैं सभी लोग। रीमेक है, गुजराती मूवी वस का रीमेक है, बावजूद इसके लोग इस कंटेंट को भी बहुत अप्रिसिएट कर रहे हैं, क्योंकि जो अजय देवगन का नाम इसमें जुड़ा है भाई रीमेक वुड को ओरिजिनल कंटेंट एंड प्योरनेस कैसे भरनी है he knows very well. तो ऐसा कल 8 मार्च के सिनेरियो के हिसाब से अगर मैं अपना पर्सपेक्टिव बताऊं तो मेरे को एक तरफ से डिसअपॉइंटिंग भी लगा, लेकिन दूसरी तरफ उस डिसअपॉइंटमेंट को कवर अप करा है kalki 2898 के एक बिग अपडेट ने, यानी पोस्टर का रिलीज हुआ है, New poster Prabhas का, जहां पर कैरेक्टर का इंट्रोडक्शन हुआ है किस बेस पर, नाम के बेस पर। भाई kalki 2898 में प्रभास का नाम होने वाला है भैरवा, तो kalki कौन होने वाला है, क्योंकि ये पूरी मूवी उसी पे बेस है। मतलब कलयुग में कली को हराने के लिए kalki आएगा, तो kalki का रोल कौन प्ले करेगा और क्या इसके अलावा और कोई भी कैरेक्टर। वैसे ये तो पता ही है कि प्रभास यहाँ पर इस मूवी में एक नहीं दो नहीं तीन चार कैरेक्टर का रोल प्ले करने वाले हैं, जिनमें से भैरवा एक होने वाला है। भाई साहब जब भी प्रभास का ये नाम आता है वजन वाले नाम आते हैं, क्योंकि ये जो एक्टर है इसमें भी वजन है एंड जो कैरेक्टर इसे मिलते हैं वो तो वजनदार होते ही होते हैं। रिसेंटली मूवी सलार की बात ले लो तो भाई नाम ऐसे ऐसे भाई इमेजिन, खैर मैं तो नहीं कर सकता, लेकिन जो नाम रखा गया था प्रभास का सलार में भाई देवरा था, देवा नाम बड़ा है। Then उसके बाद kalki 2898 में ये भैरवा, then उसके बाद आदि पुरुष में राघव, then उसके बाद राधे श्याम मूवी जो आई थी उनकी विक्रमादित्य का नाम वहां पर रखा गया था। Then Baahubali में तो हम सब जानते ही हैं महेंद्र बाहुबली, then Amarendra Baahubali, ये नाम रखे गए थे। तो भाई ये नाम भी सूट सिर्फ इस एक्टर को ही करते हैं, नो डाउट, क्योंकि भाई नाम में वजन है तो एक्टिंग में भी वजन है और बंदे में तो वजन है ही है। लेकिन डिसअपॉइंटमेंट ये है कि भाई मूवी को रिलीज होने के लिए बस 2 महीने ही बचे हैं, लेकिन इससे जुड़ी हम बिग अपडेट को एज्यूम कर रहे थे, खासकर मैं एज्यूम कर रहा था कि भाई बिग अपडेट आएगी, यानी टीजर के रूप में हमें कल का दिन सेलिब्रेट होते नजर आएगा kalki 2898 का, लेकिन टीजर नहीं आया। तो टीजर अब कब आ सकता है भाई? अभी कल को टीजर नहीं आया तो 1.5 से 2 महीने पहले अगर मूवी का टीजर आ जाए तो एक फाइन टाइम है हाइप क्रिएट करने के लिए, उस हाइप को मेंटेन करने के लिए। और इस टाइम पर भाई एक नहीं 2 trailer से ही काम चलेगा, जो हमें अप्रैल के स्टार्टिंग में trailer 1 देखने को मिल जाएगा एंड then April last में हमें trailer 2 देखने को मिल जाएगा। जो 9 मई को मूवी रिलीज होगी उससे 10 से 12 दिन पहले, जो बिल्कुल भी हाइप को सॉलिड तरीके से मेंटेन भी रखेगा और फिर बॉक्स ऑफिस में जो धमाल होगा वो तो हम सब जानते ही हैं। बाकी भाई प्रभास से ये उम्मीद करी जा रही है इस बार जो बाहुबली 2 के टाइम या फिर बाहुबली 1 के टाइम देखा गया था। उसके बाद कोई भी मूवी ऐसी नहीं है जो प्रभास की हाइप, सॉलिड हाइप लेके गई हो। सलार से उम्मीद थी लेकिन सलार नहीं कर पाई क्योंकि डंकी से क्लैश हो गया। उम्मीद थी कि 100,000 करोड़ टच करेगी, लेकिन kalki 2898 वो कंटेंट है जो डेफिनेटली 1000 नहीं 2000 करोड़ टच करके जाएगी। तो आप लोगों के हिसाब से ये मूवी कितना कलेक्शन कर सकती है। Then उसके बाद जो भैरवा जो New Poster रिलीज हुआ है अपने प्रभास भाई का, कैसा लगा आप लोगों को नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता के जाना। Then उसके बाद teaser से रिलेटेड अगर आपको कुछ पता है तो वो भी शेयर करना। बाकी teaser का कितना वेट है वो भी बता के जाना। मिलते हैं अगली वीडियो में, जय हिंद। लेकिन यहाँ तक पहुँच गए हो तो इसका मतलब वीडियो पसंद आई है, और पसंद आई है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब तो बनता है। मिलते हैं अगली वीडियो में, जय हिंद।